असलाम अलेकुम नाजरीन आपका होस्त मुहम्मद आमिर ड्रामेटिक लाइप से आज बच्चों ने आर्ट एक्जिबिशन का इनकाद किया है जिसमें इन बच्चों ने बहुत ही खुबसूरत पेंटिंग्स बनाई हैं और इन बच्चों का कहना ये है क्योंके इनका होसला बहुत बुलंद है और इन्होंने ये कहा है कि जी हमने करोना से डरना नहीं हमने करोना को मार भगाना है इन्शालला और इस सिल्सले में उन्होंने आर्ट एक्जिबिशन का इनकाद किया और खुबसूरत पेंटिंग्स ब बहुत ही लाजवाब पेंटिंग्स इन बच्चों ने बनाई हैं, मैं तो देखकर हैरान रह गया हूँ, और अब आपको भी मैं दिखाता हूँ, इन्शालला आप भी बहुत खुश होंगे, और जरूर ये पेंटिंग्स देखकर इन बच्चों को सहराईएगा, जी तो नाजरीन अब हम पेंटिंग्स की तरफ चल दियें, और अब आपको दिखा रहे हैं कि इन्होंने कितनी खुबसूरत पेंटिंग्स बनाई हुई हैं, माशालला बिसमिल्ला रर्रभ्मान रर्रहीम, इन्शालला अल्ला करेगा इन बच्चों की जो ये पेंटिंग्स ब बीच में इन्होंने ये शायद करोना वाइरस बनाया हुआ है, जिसमें इन्होंने कोविड नाइनटीन, इस करोना वाइरस का जो नाम रखा गया है कोविड नाइनटीन और नीचे इन्होंने लिखा है गो कोविड गो, बहुत खुशी होती है कि पाकिस्तान के बच्चे इ इतना जोश और जजबे के साथ उन्होंने ये पेंटिंग्स बनाई हैं जो आप इस वक देख रहे हैं और जो मैं आपको इस वक दिखा रहा हूँ नहाईती खूबसूरत पेंटिंग्स बहुत खूबसूरत रंग्स इन्होंने जो है वो अपनी पेंटिंग्स में डाले हैं बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग्स बनाई हैं और मैं तो इन बच्चों से ये जरूर पूछना चाहूंगा कि आखिर उन्होंने ये पेंटिंग्स बनाई है तो इसके पीछे क्या राज है, क्या ताकत है, या क्या जजबा है जो उन्होंने ये पेंटिंग्स बनाई है और आपको दिखाने हैं कि कैसा इसका बहुत अच्छा है, एबस्ट्रैक्ट आर्ट है, पाम पी, चांद पर लटका हुआ आदमी जो शाहिद अपनी बच्ची या बच्चे के लिए चांद तोड़ने का कोशिश कर रहा है पाकिस्तान के बच्चे बहुत बच्चे बहुत बोश्यार और हो नहार बच्चे हैं कि ये इतने कलरफूल पेंटिंग जोंसी है इतने रा देने वाले महौल में और हर तरफ जो है वो कर्फ्यू आर्डर लगा हुआ है लॉक डाउन हुआ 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 है उसके बावजूद जो है वो पाकिस्तान के बच्चों ने जो है वो करोना के लिए एक नारा बुलंद किया है गो कोविग गो जिसमें इन बच्चों ने बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग और बहुत ही लाजवाब एबस्ट्रेक्ट आर्ट पेश किया है जी तो नाजरीन आपने देखा कि कितने खूबसूरत अबस्ट्रेक्ट आर्ट इन्होंने और बनाई है जिसमें इन्होंने मुख्तलिफ किसम की पेंटिंग्स अपनी दिवार पर बनाई हुई है और बहुत ही खूबसूरत जी अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्ला आपक्स